Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आज हम लोग जानेंगे बांध पर आसान हिंदी निबंध। तो आओ शुरू करते हैं। ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा। बांध। बांध एक अवरोध होता है जो जल को बहने से रोकता है। बांध जलाशय बनाने में मदद करता है। इससे बाढ़ को रोकने में मदद मिलती है और जमा किए गए जल सिंचाई, जल विद्युत, पेयजल की आपूर्ति, नौवहन आदि में भी सहायक होती है। बांध नहर अथवा नदी पर जल के प्रवाह को रोकने के लिए बनाया जाता है तथा इसको कई प्रयोजनों के लिए उपयोग किया जाता है। बांध कई तरह के होते हैं, जैसे लघु बांध, मध्यम बांध तथा बड़े बांध। बड़े बांधों का निर्माण करना अधिक कठिन होता है, जिसमें अत्यधिक कार्य, शक्ति, समय तथा धन खर्च होते हैं। बांध का निर्माण कंक्रीट, चट्टानों, लकड़ी अथवा मिट्टी से भी किया जाता है। इसके कई उदाहरण हैं, जैसे भाखड़ा बांध, सरदार सरोवर, टिहरी बांध इत्यादि। एक बांध की इसके पीछे के पानी के भार को वहन करने की क्षमता अति आवश्यक होती है। बांध पर धकेले जाने वाली जल की मात्रा को जल दाब कहते हैं। जल दाब जल की गहराई के साथ बढ़ता है। इसके परिणाम स्वरूप कई बांधों का तल चौड़ा हो जाता है, जिससे यह सतह के काफ़ी नीचे बहुभागा में बहने वाले जल का भार वहन कर सके। बांधों का उपयोग सिंचाई, पीने का पानी, बिजली बनाने तथा पुनः सृजन के लिए जल के भंडारण में होता है। नदी का जल बांधों के पीछे उठता है तथा कृत्रिम झीलों का निर्माण करता है, जो जलाशय कहलाते हैं। बांध लोगों के जीवन एवं संपत्ति को बिना नुकसान पहुंचाए बेसिन के माध्यम से बाढ़ रूटिंग के लिए विशिष्ट योजना के अनुरूप परिकल्पित, निर्मित तथा परिचालित होते हैं। बाढ़ के समय बांधों और जलाशयों द्वारा संरक्षित जल का सिंचाई एवं पेयजल आवश्यकताओं को पूरा करने तथा जल विद्युत उत्पादन करने हेतु उपयोग किया जा सकता है। अतः बांध हमारे लिए बहुत ही उपयोगी और आवश्यक है। तो आप इस तरह से बांध पर आसान हिंदी निबंध लिख सकते हो। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो, पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल बटन जरूर दबाएं। मिलती हूँ एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।